तो हम चलते हैं गाइस अब स्ट्रिंग पे। स्ट्रिंग में हम यहाँ पे कर देते हैं इसके नीचे, ओके। यहाँ पे अलग अपने प्रेफरेंसेस सेट कर लेते हैं और यहाँ पे क्या ले लेते हैं, स्ट्रिंग नेम ले लेते हैं। और यहाँ पे क्या करेंगे, प्रेफरेंस किसका चाहिए हमें, कलर का लेबल चाहिए। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा कलर लेबल आ गया। और यहाँ पे क्या लिख देंगे गाइस, शेप कलर। ये आ गया हमारा फर्स्ट लेबल। फिर अब सेकंड कर लेते हैं। अब गाइस ये तो सिंपल हमारे क्या हो गई, जो लेबलिंग हो गई, जो ऊपर हेडिंग शो होगी हमें, टाइटल जो शो होगा। अब किसके लिए कर लेते हैं, सारे जो हमारे कलर्स हैं उनके लिए कर लेते हैं। तो यहाँ पे प्रेफरेंस कलर लेबल क्या है गाइस, सबसे पहले कर लेते हैं रेड के लिए। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा रेड। फिर कर लेते हैं, एक्चुअली ऐसा करते हैं गाइस, इसे यहाँ से कट करके, क्योंकि कलर का एक ही जगह कर लेते हैं, ओके। तो इसे थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे कलर्स का ऑलरेडी यहीं पे नीचे है, तो यहीं पे पेस्ट कर देता हूँ मैं, ताकि हमारी सारी चीज़ें एक ही जगह रहे। फिर एक दूसरा स्ट्रिंग वैल्यू ले लेते हैं और यहाँ पे क्या ले लेते हैं, प्रेफरेंस कलर लेबल, कौन सा कलर, ब्लू, ओके। एंड यहाँ पे क्या दे देंगे हम, सिंपल ब्लू। इसके बाद गाइस हमें देना है कौन सा स्ट्रिंग एंड अलग प्रेफरेंस कलर, इसका लेबल देंगे हम एंड इसे ले लेते हैं ग्रीन, ओके। एंड यहाँ पे सिंपल हम ले लेते हैं ग्रीन। और एक किसके लिए, कलर के लिए जो की है गाइस, की भी लेनी ज़रूरी है, की भी नहीं भूलना हमें। तो प्रेफरेंस कलर की, ओके। एंड यहाँ पे क्या दे देंगे हम, सिंपल कलर दे देंगे। एंड एक चीज़ और गाइस, क्योंकि ये क्या है, ये हमें शो नहीं होगी, तो इसलिए हमें ये क्या नहीं चाहिए, तो इसे हम दे देंगे फॉल्स। हमें ट्रांसलेबल नहीं चाहिए ये, कि ये उसमें शो ही नहीं होगा हमारे, ओके। किसमें जब हम अगर हमें सेकंड लैंग्वेज ऐड करनी पड़ी तो ये उसमें शो ही नहीं होगा, तो इसे हमने ट्रांसलेबल बंद कर दिया। तो गाइज यहाँ पे क्या हो गया, हमारे लेबल आ गए सारे कलर्स के। और आप यहाँ पे अगर देख सकते हो गाइज, जो हमारी वैल्यूज हैं ऑलरेडी, वो ऑलरेडी क्या है, प्री डिफाइंड है। किसकी, हमारी रेड ब्लू एंड ग्रीन के यहाँ पे कलर्स ऑलरेडी क्या है, डिफाइंड है, तो इसकी हमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब गाइस किसमें चलते हैं, हमने विजुअलाइजर में दोबारा आ जाए, प्रेफरेंस विजुअलाइजर में, और यहाँ पे क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। यहाँ पे सबसे पहले जो हमारी डिफॉल्ट वैल्यू है स्ट्रिंग में वो कर देंगे। और हमें डिफॉल्ट वैल्यू कौन सी चाहिए गाइस, मैं ऐसा कर देते हैं रेड कलर ले लेते हैं, इसकी क्या डिफॉल्ट वैल्यू डॉट क्या है कलर, एंड यहाँ पे डिफॉल्ट वैल्यू ले लेते हैं रेड वैल्यू, ओके। क्योंकि गाइस हम जैसे मैं चाहता हूँ कि जैसे ही हमारा ऐप स्टार्ट हो तो जो फर्स्ट कलर हमें दिखे वो क्या है, रेड टाइप का दिखे। तो ये तो हो गया ये एंट्रीज एंड एंट्री वैल्यूज अभी करते हैं गाइस, इसका अलग से हमें एक एक्सएमएल फाइल बनानी पड़ेगी एरे के लिए, तो इसको हम अभी करेंगे बाद में। पहले इसके की को सेटअप कर लेते हैं अपने। तो ये आ गया हमारा स्ट्रिंग प्रेफरेंस कलर, यहाँ पे क्या आ गया गाइस, हमारा प्रेफरेंस कलर की आ गया। अब आखिरी क्या है हमारा पास, टाइटल है, तो टाइटल भी सेव कर लिया है, तो यहाँ पे टाइटल भी हम यूज कर लेते हैं। एंड गाइस होपफुली आप लोगों के लिए कंफ्यूजन नहीं होगा, मतलब कंफ्यूजिंग नहीं होगा, क्योंकि गाइस सेम ही चीज़ है, ज़्यादा कोई टफ नहीं है। जो चीज़ अभी तक हम करते आ रहे थे वही चीज़ है। बट हाँ, जिसने अगर बीच से करोगे गाइस, स्किप करके करोगे तो आपको थोड़ी सी यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पे हम क्या सिलेक्ट कर लेंगे, कलर लेबल। बहुत इजी फंक्शनैलिटी बेसिक हमने यहाँ पे क्या कर रहे हैं, जो स्ट्रिंग हम डायरेक्ट दे सकते थे बस उनकी गाइस क्या कर रहे हैं कि अगर लैंग्वेज चेंज हो तो वो हम हार्ड कोड ना करके सिंपल उनकी एक अलग से वैल्यू प्रोवाइड करवा रहे हैं। ओके, अब गाइज यहाँ तक का तो हमारा हो चुका है। अब मुझे क्या चाहिए, एक चीज़ और चाहिए। अब मुझे चाहिए गाइज इसकी एंट्रीज और एंट्रीज वैल्यू, क्योंकि ये एरे टाइप की हैं तो मैं सिंपल इसको ऐसे डिफाइन नहीं कर सकता, इसे एरे ही हमें चाहिए, राइट। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं हम, सिंपल वैल्यूज में जाके हम यहाँ पे एक न्यू सिंपल यहाँ पे हम न्यू पे क्लिक करेंगे और क्या क्रिएट कर लेंगे, एक रिसोर्स फाइल क्रिएट कर लेंगे सिंपल न्यू। और किस नेम से करेंगे गाइस, एरेज के नाम से। तो यहाँ पे सिंपल आपको वैल्यूज में एक एरे फाइल क्रिएट करनी है एंड यहाँ पे हम सिंपल गाइस इसे स्पेस दे देते हैं एंड इसमें जो हमारी एंट्रीज है और जो उसकी वैल्यूज हैं, क्योंकि जो गाइस हमारी लिस्ट शो हो रही है वो किस टाइप की, एरे टाइप की है, राइट। तो उसके लिए हमें एक की भी चाहिए, वैल्यू भी चाहिए, तो अब वो डिफाइन करना है हमें। तो यहाँ पे मैं क्या देता हूँ, यहाँ पे आ गया हमारा एरे नेम और यहाँ पे क्या आ गया, preference colour option labels, right. और यहाँ पे क्या करना है गाइस, हमें आइटम डिफाइन करना है क्योंकि ये एरे टाइप का है। तो हमारा फर्स्ट क्या आ गया, हमारा स्ट्रिंग टाइप का, यहाँ पे सिंपल प्रेफरेंस कलर क्या चाहिए मुझे, लेबल रेड चाहिए सबसे पहले। फिर दूसरा आइटम कर लेंगे, यहाँ पे इसे बंद कर दिया, यहाँ पे स्ट्रिंग सेलेक्ट कर लिया एंड यहाँ पे स्ट्रिंग प्रेफरेंस प्रेफरेंस कलर। अब लेबल क्या चाहिए हमें, ब्लू चाहिए, यहाँ पे ब्लू आ गया। इसके बाद गाइज यहाँ पे दूसरा आइटम सेलेक्ट करा, इसे बंद करा, यहाँ पे एट द रेट स्ट्रिंग करा हमने, प्रेफरेंस कलर। अब कौन सा चाहिए, लेबल ग्रीन चाहिए। तो यहाँ पे बेसिकली गाइज क्या करा है मैंने कि जो हमारी जैसी मैंने उस पर क्लिक करूंगा, राइट, लिस्ट पे क्लिक करूंगा, तो बेसिकली गाइज मेरी क्या क्रिएट होना चाहिए, एक आइटम क्रिएट होना चाहिए एरे टाइप के। तो बेसिकली गाइज यहाँ पे वो उसकी क्या कर ली मैंने, लेबलिंग कर ली। लेबलिंग इन द नेम, जो उसमें नेम शो होगा वो क्या होगा, लेबल्स हो गए हमारे। अब क्या क्रिएट करना है, उनकी वैल्यू क्रिएट करनी है। जैसे अभी तक हम यहाँ पे हमारा प्रेफरेंस विजुअलाइजर था, राइट, तो यहाँ पे हम क्या कर रहे थे गाइस, एक की थी एक वैल्यू थी, राइट। यहाँ पे की आई थी और ये क्या थी, वैल्यू भी थी, उसकी डिफॉल्ट वैल्यू हमने यहाँ पे दे रखी थी। सेम तरीके से अब हमें एरे में जब गाइस हमने उसकी लेबलिंग कर दी है तो उसकी की भी देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे क्या कर लेते हैं, एक अलग एरे बना लेते हैं सिंपल, और इसे दे देते हैं प्रेफरेंस कलर ऑप्शन वैल्यूज। अब इसमें आइटम में क्या दे देंगे, इसकी वैल्यूज दे देंगे। अब क्या करना है सबसे पहले, क्योंकि और गाइज इस चीज़ का ध्यान रखना, क्योंकि अगर हमने यहाँ पे लेबलिंग रेड ब्लू ग्रीन करी है तो आपको जो हमारा ऑर्डर रखना है गाइज, ऑर्डर सेम रखना है। अगर रेड ब्लू ग्रीन है, अगर आपने की इस हिसाब से दी है राइट, रेड ब्लू ग्रीन, तो जो उसकी वैल्यू है वो भी आपको ऐसी ही प्रोवाइड करनी है। तो यहाँ पे क्या आ गई हमारी रेड वैल्यू आ गई। इसके बाद क्या आ गया, एक और आइटम दे दिया हमने यहाँ पे at the rate string. Same है गाइस, ज़्यादा कोई टफ चीज़ नहीं है इसमें, बहुत बेसिक स्टफ है। एंड यहाँ पे क्या आ गया हमारा ब्लू आ गया, अगला ब्लू दिया था हमने। अब लास्ट क्या है हमारा ग्रीन है, तो यहाँ पे सिंपल मैंने क्या दे दिया item at the rate string preference colour, and यहाँ पे क्या आ गई हमारी ग्रीन वैल्यू आ गई गाइस। तो अब क्या कर लेते हैं गाइस, ये हमारी एरे क्रिएट हो गई है। तो यहाँ पे अब हमारा सब कंप्लीट हो गया, तो इसे क्या कर दूंगा, सिंपल बंद कर दूंगा। स्ट्रिंग का भी हमारा काम हो चुका है सारा, तो स्ट्रिंग भी बंद कर देंगे, बूल्स भी बाद में देखेंगे इसको, इस फिलहाल बंद कर देते हैं। फिलहाल अब क्या मुझे देनी है, एंट्रीज देनी है और एंट्री की वैल्यूज देनी है गाइस। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, एंट्री कौन सी वैल्यूज देनी है गाइस हमें। अगर आपने देखा तो लेबल में, क्योंकि पहले क्या था गाइस, जो लेबल थे हमारे, अब हमने ये एरे क्रिएट क्यों करी है राइट। पहले जो हमारा लेबल था, अगर आप देखो तो पहले गाइस जो जैसे प्रेफरेंस हमारी क्या प्रेफरेंस विजुअलाइजर है, तो उसमें सिंगल एक लेबल दिया, एक ही उसकी वैल्यू थी। बट हमारे अब लेबल जो है, क्योंकि एरे टाइप में है तो मल्टीपल लेबल्स हैं और मल्टीपल वैल्यूज हैं, तो इसलिए हमने एक ही लेबल के अंदर मल्टीपल आइटम प्रोवाइड करवा दिए। तो इस हिसाब से ये क्या बन गया, एरे टाइप हमारी लिस्ट बन गई है। तो अब किसमें चलते हैं गाइस, सबसे पहले क्या करना है, हमें लेबल प्रोवाइड करना है। तो प्रेफरेंस कलर ऑप्शन लेबल आ गया और ये क्या आ गई, वैल्यू आ गई। तो यहाँ पे हमारे पास आ गए एट द रेट क्या, एरे। तो यहाँ पे हमारे पास एरे में दो चीजें आ गई, लेबल आ गई, वैल्यू आ गई। सबसे पहले मुझे क्या देना है, लेबल्स देना है, और फिर उसके बाद नीचे किसमें आ जाएंगे, फिर से आ जाएंगे इसमें, और इसमें क्या देनी है गाइस, वैल्यूज देनी है राइट। तो यहाँ पे क्या हो गया गाइस, हमारा यहाँ तक का हो गया पूरा। एंड अब क्या करके देख लेते हैं, एक बार अपने ऐप को रन करवा के देख लेते हैं एमुलेटर में कि बेसिकली यहाँ तक हमारा क्या हुआ है एंड कैसे अब ये वर्क कर रहा है, मतलब हमारी लिस्ट शो हो रही है या नहीं, एंड एरे टाइप कैसे शो हो रहा है। ओके, टेंशन की कोई बात नहीं है जिसके यहाँ तक समझ में नहीं आया हो, कोई इशू नहीं है गाइस। ये चीज़ें थोड़ी सी प्रैक्टिस से आएंगी कि थोड़े थोड़े आपको जैसे जैसे कॉन्सेप्ट समझ में आते रहेंगे, आप लोगों को बेटर समझ में आता रहेगा राइट। एंड ये वाली जो चीज़ है गाइस, कई लोग इसमें बहुत, I know बहुत लोग इसमें कंफ्यूज होंगे कि स्ट्रिंग टाइप ही क्या कर रहे हैं, स्ट्रिंग डिफाइन कर रहे हैं स्ट्रिंग्स में। तो गाइस इस चीज़ की जिन लोगों ने स्टार्टिंग से कोर्स लेके चल रहे हो अगर आप, तो इस चीज़ की होपफुली अभी तक आपको आदत हो गई होगी। एंड जिन लोगों ने बीच से ज्वाइन करा है गाइस, तो आप लोगों को इस चीज़ की अभी आदत नहीं होगी हुई होगी कि हार्ड कोड स्ट्रिंग कैसे हम रिमूव करते हैं एंड कैसे हम यहाँ पे ऑप्टिमाइज करने के लिए यूज़ करते हैं। तो होपफुली गाइस जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते रहोगे आपकी ये चीज़ बेटर होती रहेगी, क्योंकि ये बहुत सिंपल चीज़ है, इसमें एक्चुअली कुछ ज़्यादा है नहीं। ये बस हम थोड़ा सा हमारा लॉन्गर ऑप्शन हो जाता है एक, थोड़ा ज़्यादा हमें वर्क करना पड़ता है, लेकिन ये लॉन्ग रन में गाइस हमें क्या होता है, बेनिफिशियल होता है, राइट। तो अब इसे कर करके देख लेते हैं, एक बार एमुलेटर पर रन करके देख लेते हैं एंड देख लेते हैं अब हमारा सही से ये लिस्ट शो हो रही है या नहीं। तो गाइस यहाँ पे क्या कर लेते हैं, एमुलेटर रन करके देख लेते हैं अपना। बेसिकली यहाँ पे अपना ऐप ओपन कर लेते हैं एंड यहाँ पे एक बार इसे दे देते हैं allow only this time. And अब क्या देखेंगे यहाँ पे अपनी सेटिंग्स में जाके बेसिकली अब क्या देखना है, हमारा जो एरे लिस्ट है। तो यहाँ पे गाइस आप देख सकते हो शेप कलर हमारा आ चुका है। जैसे मैंने इसे सिलेक्ट करा, जैसे मैंने इसे सिलेक्ट करा गाइस यहाँ पे क्या आ गए हमारे शेप एरे लिस्ट आ गई है, रेड ब्लू ग्रीन, राइट। यहाँ पे हमने क्योंकि ऑलरेडी गाइस बना चुके थे एंड यहाँ पे एरे लिस्ट दे चुके हैं, तो गाइस होपफुली यहाँ तक सबका सही से आ गया होगा एंड यहाँ तक कोई इशू नहीं है। तो यहाँ पे सिंपल जो हमारा डिफॉल्ट थी, डिफॉल्ट वैल्यू दे रखी थी, यहाँ पे रेड दे रखी थी, रेड शो हो रही है, राइट। अब इसमें अगर आपको कोई चेंजेस करना है, क्योंकि गाइस प्रेफरेंस क्या है कि बेसिकली हमें अगर कोई चीज चेंज करनी है, राइट, तो यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं, ब्लू ग्रीन कोई भी चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली गाइस अब क्या कर लेते हैं, अगर आपको कोई और कलर चूज करना है वो चूज कर लो, ब्लू कर लो, ग्रीन कर लो। लेकिन अगर आप पीछे जाओगे इसमें, राइट, तो आपको देख सकते हो ये जो हमारे चेंजेस हैं रिफ्लेक्ट नहीं करे। अब मुझे क्या चाहिए गाइस कि ये चेंजेस क्या है रिफ्लेक्ट करें। जब मैं कलर चेंज करूं तो यहाँ के भी कलर चेंज होने चाहिए, राइट। जैसे हमारे चेक बॉक्स पे अगर हम कर रहे थे तो हमारे रिफ्लेक्ट हो रहा था, ऐसे ही गाइस हमारे कलर भी रिफ्लेक्ट होने चाहिए। तो अब क्या करते हैं गाइस, इसको कनेक्ट कर लेते हैं, ये देख लेते हैं कि कैसे हम रिफ्लेक्ट करवाएंगे चेंजेस को।